Hello to all and welcome again. Dear students, friends, second grade biology की topic wise multiple choice questions series आज मैं शुरू कर रहा हूँ। और सबसे पहला टॉपिक हम लेते हैं Cell-An Introduction. और इस वीडियो से हम शुरुआत करते हैं सेकंड ग्रेड बायोलॉजी की। और बोथ लेवल हम सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल और यूजी लेवल दोनों को कवर करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है हमारे पास, कोशिका सिद्धांत के अपवाद हैं, exception of cell theory is. तो आप लोगों को पता ही है सेल थ्योरी जो दी गई थी वो स्लीडन और स्वान के द्वारा दी गई थी। और एक्सेप्शन की हम बात करें तो पहला ऑप्शन हमारे पास शैवाल एल्गी, दूसरा ऑप्शन है विषाणु या वायरस, तीसरा है कवक या फंजाई और चौथा यूकैरियोटिक कोशिका। तो बिल्कुल कोशिका सिद्धांत का जो अपवाद हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा विषाणु। आप जानते भी हैं कि विषाणु को हम सजीव और निर्जीव के बीच की योजक कड़ी बोलते हैं और इसे न तो प्रोकैरियोटिक सेल माना जाता है न यूकैरियोटिक सेल माना जाता है। तो कोशिका सिद्धांत का जो अपवाद हो जाएगा वो विषाणु हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू के आगे हम बात करते हैं, कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक द्वारा किस सन में की गई? तो आप सभी को पता ही है कोशिका की खोज जो है वो रॉबर्ट हुक साहब ने की थी। और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एग्जाम में ये सन वाला प्रश्न भी पूछा जा चुका है, तो बिल्कुल आप सन भी याद रखेंगे कि discovery of cell by Robert Hooke was made in which year. तो 1665 आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। कॉर्क की कोशिकाओं में रॉबर्ट हुक ने अपने सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप के द्वारा लिटिल कंपार्टमेंट्स देखे थे और उन्हें ही उन्होंने सेल नाम दिया था। रॉबर्ट हुक ने जो सेल देखी थी वो निर्जीव सेल थी, ये भी आप ध्यान रखेंगे। जीवाणु की कोशिकाओं को संक्रमित करने वाले विषाणु क्या कहलाते हैं? The virus infect the bacterial cells are called as virion, viroids, bacteriophage, prions. तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। चारों ऑप्शन को हम देखते हैं। विरियन की हम बात करें तो ऐसे वायरस जो कि पोषक कोशिकाओं से बाहर पाए जाते हैं उन्हें हम विरियन बोलेंगे। वायरोइड, वायरोइड्स की हम बात करें तो वायरोइड्स की खोज जो है वो टीओ डाइनर ने की थी और इन वायरोइड्स के द्वारा पोटैटो में डिजीज़ फैलाई जाती है। Potato spindle tuber disease viroids के द्वारा होती है।
बैक्टीरियोफेज की खोज जो है वो ट्वार्ट और डी हेरेले ने की थी, तो ये भी आप प्रश्न याद करेंगे। और यहाँ पर आपका आंसर जाएगा बैक्टीरियोफेज। जीवाणु की कोशिकाओं को संक्रमित करने वाले विषाणु को हम बैक्टीरियोफेज कहेंगे। और प्रायोन्स की हम बात करें तो इसकी खोज जो की थी वो प्रूसिनर ने की थी। बिल्कुल आप याद रखेंगे प्रायोन्स जो है वो इसके खोजकर्ता प्रूसिनर थे और प्रायोन्स के द्वारा न्यूरोलॉजिकल डिजेनरेटिव डिजीज़ जो है वो फैलाई जाती है, जिसमें स्पॉन्जिफॉर्म इंसेफेलोपैथी आ जाएगी, क्रूड्सफील्ड जैकब सिंड्रोम आ जाएगा, कुरू डिजीज़ आ जाएगी, बकरियों और भेड़ों में होने वाली स्क्रैपी डिजीज़ आ जाएगी। तो ये कुछ डिजीज़ आप याद रखेंगे। मुख्य रूप से प्रायोन्स जो है वो न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ फैलाते हैं। वायरोइड्स की हम बात करें तो इसमें कैप्सिड एब्सेंट होता है, केवल आरएनए पाया जाता है। और प्रायोन्स की हम बात करें तो आरएनए और डीएनए दोनों ही एब्सेंट होते हैं, केवल प्रोटीन जो है वो इन्फेक्शियस होती है। तो बिल्कुल वायरोइड्स और प्रायोन्स में आप डिफरेंस भी याद रखेंगे डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर फोर की हम बात करते हैं। निम्नलिखित में से विषाणु जनित रोग है। Virus based disease from the following is polio, tetanus, तपेदिक, मलेरिया। तो पोलियो जो है आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, पोलियोमाइलाइटिस वायरस से होता है पोलियो। तपेदिक या ट्यूबरकुलोसिस की हम बात करें तो ये बैक्टीरियल डिजीज़ है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होती है। टिटनस क्लोस्ट्रीडियम टिटनी से होती है। और मलेरिया एक प्रोटोजोआ जनित रोग है जो कि प्लाज्मोडियम से होता है और इसका वाहक जो होता है वो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो होता है। टिटनस भी बैक्टीरियल ओरिजिन वाली डिजीज़ है, Clostridium tetani is a bacteria. Question number five की हम बात करते हैं। सूक्ष्म जैविकी का जनक निम्न में से किस वैज्ञानिक को माना जाता है? तो बिल्कुल माइक्रोबायोलॉजी का जो जनक है वो किसे माना जाएगा? एरिस्टोटल या अरस्तु की हम बात करें तो इसे Biology का फादर बोला जाता है, जूलॉजी का फादर बोला जाता है, फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी भी बोला जाता है। तो बिल्कुल आप एरिस्टोटल के बारे में जानकारी याद रखेंगे। मेंडल आप लोगों को पता ही है, फादर ऑफ जेनेटिक्स मेंडल को कहा जाता है। और सूक्ष्म जैविकी का जनक जो है अपने ऑप्शन के अनुसार ल्यूवेनहॉक साहब हो जाएंगे। ल्यूवेनहॉक को हम सूक्ष्म जैविकी का जनक मान देंगे क्योंकि सबसे पहले जीवाणु को देखने वाले ल्यूवेनहॉक थे, जो कि डच व्यापारी थे, और इन्होंने सबसे पहले जीवाणु को, प्रोटोजोआ को, शुक्राणुओं को और रेड ब्लड कार्पसल्स को सबसे पहले देखा था। तो ये आप आंसर लगा देंगे। और श्लीडन और स्वान ने सेल थ्योरी प्रस्तुत की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स के आगे हम बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप एवं प्राणी कोशिकाओं में पाया जाता है? Which cell organelle in is found in both plant and animal cells from the following? कोशिका भित्ति, हरित लवक, तारककाय, माइटोकॉन्ड्रिया।
तो निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप और प्राणी कोशिकाओं दोनों में पाया जाएगा? तो हम बात करें तो कोशिका भित्ति जो होती है वो प्राणी कोशिकाओं में नहीं पाई जाती है, हरित लवक भी नहीं पाया जाता है, तारक काय केवल प्राणी कोशिकाओं में मिलता है, पादप कोशिकाओं में नहीं मिलता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा, जो कि पादप और प्राणी दोनों ही कोशिकाओं में पाया जाता है। Power house of this cell इसे हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के आगे हम बात करते हैं, कोशिका का नियंत्रण केंद्र क्या होता है? The control centre of cells is, तो केंद्रक, सेंट्रियोल, गुणसूत्र, केंद्रिक। तो बिल्कुल कंट्रोल सेंटर जो होता है वो the biggest component of the cell nucleus, आपका आंसर हो जाएगा केंद्रक, क्योंकि सेल की सारी उपापचयी क्रियाओं पर जो नियंत्रण पाया जाएगा या सभी क्रियाओं का जो नियंत्रण करेगा वो केंद्रक या न्यूक्लियस करेगा। क्वेश्चन नंबर एट के आगे हम बात करते हैं, यूकैरियोटिक कोशिका के उदाहरण हैं। The example of eukaryotic cells are amoeba, जीवाणु कोशिका, विषाणु, नीली हरित शैवाल। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अमीबा आपका यूकैरियोटिक कोशिका का एग्जाम्पल हो जाएगा, जो कि प्रोटोजोआ का मेंबर है और इसे प्रोटिस्टा में रखा जाता है। यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक सेल अमीबा। विषाणु आप लोगों को पता ही है कि एकैरियोटिक है, किसी में भी नहीं रखा जाता है, प्रोकैरियोट में भी नहीं और यूकैरियोट में भी नहीं, क्योंकि ये सेल थ्योरी का एक्सेप्शन होता है। जीवाणु कोशिका और नीले हरित शैवाल की हम बात करें तो ये दोनों जो है आपके मोनेरा में सम्मिलित किए गए हैं और प्रोकैरियोटिक सेल का एग्जाम्पल है। तो दोनों एग्जाम्पल आप ये भी याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन के आगे हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में अनुपस्थित रहती है? Which of the following structure is not found in prokaryotic cells? Ribosomes, गुणसूत्र, कोशिकांग, कोशिका भित्ति। तो बिल्कुल आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा कोशिकांग। जो झिल्लीबद्ध कोशिकांग है इसे आप और भी स्पेसिफाई कर सकते हैं कि जो सेल ऑर्गेनेल है मेम्ब्रेनस, वो प्रोकैरियोटिक सेल में एब्सेंट पाए जाएंगे। राइबोसोम्स होते हैं सेवेंटी एस प्रकार के, गुणसूत्र भी पाए जाते हैं, सर्कुलर गुणसूत्र हिस्टोन रहित होते हैं और सेल वॉल भी यहाँ पर प्रोकैरियोट्स में पाई जाती है। तो आपका आंसर यहाँ पर आप सी लगा लेंगे, कोशिकांग। माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जैसे कोशिकांग प्रोकैरियोटिक सेल में नहीं मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन के आगे हम बात करते हैं, वे जीव जिनमें सुसंगठित केंद्रक व कोशिकांग पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? एक कोशिकीय जीव, यूकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स या द्विगुणित जीव। तो बिल्कुल ऐसे जीव, the organisms in which well organised nucleus and cell organelle are present called as eukaryotes. बिल्कुल आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा यूकैरियोट्स। एक कोशिकीय जीव दोनों ही होते हैं, प्रोकैरियोट्स भी होते हैं और यूकैरियोट्स भी होते हैं। प्रोकैरियोट्स आंसर नहीं होगा और द्विगुणित जीव भी यहाँ पर आंसर नहीं होगा, तो आपका आंसर जाएगा यूकैरियोट्स, जिसमें सुसंगठित केंद्रक और कोशिकांग पाए जाएंगे। प्रोकैरियोट्स में सुसंगठित केंद्रक और कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन कितनी बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, बहुत सारे कंपटीशन एग्जामिनेशन में आया हुआ है। Omnis cellula e cellula statement given by, तो डायरेक्ट आपको ये ऑमनीज सेलुली ई सेलुला याद रखना है। कोशिकाएँ वृद्धि एवं परिवर्तन करते हुए नई कोशिकाओं को जन्म देती है, किसका कथन है? श्लाइडेन का है, स्वान का है, विर्चो का है या ड्यूट्रो शेट का। तो इस कथन को हम एक्सपेंशन ऑफ सेल थ्योरी भी बोलते हैं और एक्सपेंशन ऑफ सेल थ्योरी करने वाले थे रुडोल्फ विर्चो। आपका आंसर चला जाएगा सी। स्लीडेन और स्वान ने सेल थ्योरी दी थी और इस सेल थ्योरी में यह बताया गया था कि cell is the basic and fundamental unit of life, और रुडोल्फ विर्चो ने इसको एक्सपेंड करके फिर बोला था omnis cellulae e cellula. Question number twelve की आगे हम बात करते हैं। पृथ्वी पर प्रथम उत्पन्न प्रारंभिक सजीव थे, तो सबसे प्रथम उत्पन्न प्रारंभिक सजीव की हम बात करें तो पृथ्वी पर जब अर्थ बनी तो ऑक्सीजन नहीं थी, तो एरोब्स तो होंगे नहीं और उनके पास कोई विकल्प भी नहीं था, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा विकल्पी वायवीय नहीं होगा, विकल्पी अवायवीय नहीं होगा, अविकल्पी वायवीय नहीं होगा, तो डी आंसर आपका चला जाएगा, अविकल्पी कोई विकल्प नहीं और एनारोब्स पृथ्वी पर प्रथम उत्पन्न प्रारंभिक सजीव थे। प्राणी कोशिका में नहीं पाए जाते हैं, in animal cell not found. Centriole पाए जाते हैं, एटीएस राइबोसोम मिलता है। Plasmodesmata is important thing, plasmodesmata is only structure which is present only in plant cell, तो बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। दो प्लांट कोशिकाओं के बीच का जो प्रोटोप्लाज्मिक कनेक्शन है उसे हम प्लाज्मोडेस्मेटा कहते हैं और ये केवल और केवल प्लांट सेल में ही पाया जाता है, एनिमल सेल में नहीं पाया जाता है। पादप कोशिका निर्जीव भाग होता है, the non living part of plant cell is कोशिका भित्ति, जीव द्रव्य, संग्रहित भोजन कण एवं सी। तो बिल्कुल जीव द्रव्य सजीव होता है, कोशिका भित्ति और संग्रहित भोजन कण आपका आंसर हो जाएगा। किस अंगक की अनुपस्थिति के कारण पादप कोशिका प्राणी कोशिका से भिन्न होती है? By the absence of which organelle plant cell is different than animal cell? Endoplasmic reticulum, ribosomes, centriole, mitochondria. तो ए बी और डी जो है वो प्लांट सेल में मिलते हैं, लेकिन तारक का ही प्लांट सेल में नहीं पाया जाता है, तो आपका सेंट्रियोल यहाँ पर आंसर हो जाएगा। जीवद्रव्य शब्द देने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो प्रोटोप्लाज्म शब्द देने वाले जो वैज्ञानिक थे, डायरेक्ट आपको याद रख लेना है, परकिंजे या पुरकिंजे, आपका आंसर चला जाएगा। रॉबर्ट हुक ने सेल की खोज की थी सबसे पहले, लियोन हॉक ने सबसे पहले जीवित कोशिका को देखा था और रुडोल्फ विर्चो ने सेल थ्योरी को एक्सपेंड किया था। कोशिका का सजीव पदार्थ है, the living substance of cell is कोशिका द्रव्य, जीव द्रव्य, केंद्रक द्रव्य या हाइलोप्लाज्म। तो जो लिविंग सब्सटेंस है एक सेल का, उसको हम जीव द्रव्य बोलते हैं। बिल्कुल आपका आंसर जीव द्रव्य चला जाएगा। वैसे यहाँ पर ऑप्शन में कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य दिया हुआ है, यह भी जीव द्रव्य का ही भाग है, तो ऑप्शन में इनको नहीं देना चाहिए था, लेकिन इस प्रश्न में दिए हुए हैं। तो जो मोर करेक्ट आंसर हो जाएगा वो जीव द्रव्य हो जाएगा। हाइलोप्लाज्म भी कोशिका द्रव्य का भाग होता है। हाइलोप्लाज्म का मतलब है कोशिका द्रव्य से जब हम सेल ऑर्गेनेल निकाल दे तो बचा हुआ जो फ्लूइड मटेरियल है जिसमें आयंस, मिनरल्स, अमीनो एसिड्स मिलेंगे, उसे हम हाइलोप्लाज्म बोलेंगे। तो ये भी आप ध्यान देंगे। जीवित कोशिकाएँ सूक्ष्मदर्शी द्वारा सर्वप्रथम देखी गई, तो ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जीवित कोशिकाएँ लगा दिया है तो रॉबर्ट हुक ने निर्जीव कोशिका कॉर्क कोशिकाओं को देखा था, मेलपिगी ने ऊतकों के बारे में बताया, तो लियोन हुक आपका आंसर चला जाएगा। और गैलीलियो ने दूरबीन के बारे में, या अपन बात कर सकते हैं कि टेलीस्कोप के बारे में बताया। प्रोकैरियोटिक का लक्षण है, क्वेश्चन नंबर 19 की हम बात करते हैं। Character of prokaryote is DNA and histone नहीं होगा, क्योंकि यूकैरियोट्स का लक्षण है डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का मिलना। डीएनए अथवा हिस्टोन, हिस्टोन मिलती नहीं है, डीएनए किंतु हिस्टोन नहीं, तो बिल्कुल आपका आंसर हो जाएगा सी वाला। यहाँ पर डीएनए होता है लेकिन हिस्टोन प्रोटीन जो बेसिक प्रोटीन है वो नहीं पाई जाती है प्रोकैरियोट्स में। रॉबर्ट हुक द्वारा लिखित पुस्तक जिसमें कॉर्क कोशिकाओं का वर्णन किया गया, बिल्कुल आप ध्यान देंगे। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो किताब है वो डार्विन साहब ने लिखी थी। जेनेरा प्लांटेरम और सिस्टमा नेचुरी कैरोलस लीनियस ने लिखी थी, जिसे हम फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी बोलते हैं। और रॉबर्ट हुक के द्वारा लिखित पुस्तक का नाम था माइक्रोग्राफिया। बिल्कुल आप माइक्रोग्राफिया यहाँ पर लगा लेंगे। केंद्रिका की खोज ईल मछली की त्वचा में सत्रह सौ इक्यासी में की गई थी। बिल्कुल केंद्र केंद्रिका को ईल मछली में खोजा गया था। Nucleolus was discovered in skin of eel fish in 1781 by Swammerdam, Fontana, Leeuwenhoek और ग्रू। तो बिल्कुल फोंटाना आप डायरेक्ट आंसर लगा लेंगे। मानव देह की सबसे बड़ी कोशिका है, the largest cell of human body is leucocyte, erythrocyte, liver cell, neuron. तो बिल्कुल तंत्रिका कोशिकाएँ सबसे लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट सेल मानी जाती है ह्यूमन बॉडी में। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है, राइबोसोम्स पाए जाते हैं सेवेंटी एस प्रकार के, डीएनए वृत्ताकार होता है, कोशिका द्रव्य भी पाया जाता है, लेकिन झिल्लीबद्ध कोशिकांग नहीं होते हैं, तो आपका आंसर चला जाएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है केंद्रिका, कोशिका कला, एटीपी, कोशिका भित्ति, तो बिल्कुल केंद्रिका आपका आंसर चला जाएगा। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में न्यूक्लियोलस नहीं पाई जाती है।
न्यूक्लियोइड पाया जाता है, बिल्कुल जो फॉल्स न्यूक्लियस होता है प्रोकैरियोटिक सेल का, उन्हें हम न्यूक्लियोइड बोलते हैं क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वहाँ पर एब्सेंट पाई जाती है और इसे जीनोफोर भी कहा जाता है न्यूक्लियोइड को। तो ये प्राणी कोशिकाओं में, पादप कोशिकाओं में, प्रोटिस्टा में, प्रोकैरियोट्स में मिलेगा तो प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है, इसे जीनोफोर भी हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड को। प्रोकैरियोट्स के न्यूक्लियस को न्यूक्लियोइड कहा जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स आप ध्यान देंगे यहाँ पर, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए सामान्यतः रहता है। DNA in prokaryotic cells usually found. Linear DNA eukaryotes में मिलता है, टूटा हुआ नहीं होता है, वृत्ताकार यहाँ पर मिलेगा तो बिल्कुल आपका आंसर वृत्ताकार हो जाएगा। और डबल स्टैंडर्ड होता है, सिंगल स्टैंडर्ड भी नहीं होता। कायिक कोशिकाओं में केंद्रक कोशिका द्रव्य का अनुपात होता है, तो कायिक कोशिकाओं में केंद्रक कोशिका द्रव्य का अनुपात निश्चित होता है और इससे कोशिका को पता चलता है कि उसको कब डिवाइड होना है। और जब ये केंद्रक कोशिका द्रव्य अनुपात बिगड़ जाता है तो कायिक कोशिकाएं अनियमित रूप से विभाजन करना चालू कर दे-, देती है और फिर उसका परिणाम कैंसर होता है। तो बिल्कुल कायिक कोशिकाओं में केंद्रक कोशिका द्रव्य का अनुपात डायरेक्ट आप याद रख लेंगे पॉइंट सेवन के करीब होता है, तो आपका आंसर यहाँ पर चला जाएगा पॉइंट सेवन। तो इस प्रकार से डियर स्टूडेंट्स कोशिकाओं का एक परिचय हमने आज शुरुआत में देखा है। आगे वन बाय वन में और भी हमारा जो पहला टॉपिक है cell structure and functions of cell organelles, उससे रिलेटेड और भी मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस डालूंगा। ये प्रश्न आप अच्छे से कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।